लेकिन इस से पहले दोस्तों हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और क्लिक कीजिए बेल आइकन पर जिससे कि आप दुनिया में कहीं भी रहेंगे लेकिन आपको हमारे अपडेट्स मिलते रहेंगे दोस्तों हमारे वीडियोज को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए आज हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसा ही चमतकारी उपाए दोस्तों घर में रखें इन चार चीजों को और चुटकी में बदल जाएगी आपकी किस्मत तो आईए जानते हैं कि ये चार चीजें क्या हैं दोस्तों सबसे पहली चीज है चंदन घर में चंदन को रखना शुब माना जाता है कहा जाता है कि घर में रखने से उसकी खुश्बू से आसपास की नकर अत्मक्ता खत्म हो जाती है। पूजा के समय भी लोग चंदन का उपयोग करते हैं। पूजा अर्चना में इसका विशेश महत्व होता है। ऐसा कहा जाता है कि चंदन का टीका लगाने से मन और मस्तिश् ठंडा होता है। दूसरी चीज है वीना मासरस्वती का प्रियवाद्ययंत्र है। इसलिए मासरस्वती के इस वाद्ययंत्र को घर पर रखने से मनुष्य पर उनकी कृपा बनी रहती है। इसके अलावा बुद्धी का विकास होता है और कठिन परिस्थितियों में लड़ने का साहस मिलता है तीसरी चीज है दोस्तों घी हर एक घर में पाया जाता है इसका रोजाना सेवन करना फाइदेमंद होता है घी के सेवन से आपकी शक्ती बढ़ती है और स्वास्त भी अच्छा रहता है इसके अलावा पूजा के समय भगवान को तेल की जगे घी का दिया जला स चाहिए पूजा के दोरान सभी देवी देवताओं को शहद चढ़ाना शुब माना जाता है अगर आप रोजाना पूजा करते हैं तो घर में शहद हमेशा उपलब्ध होना चाहिए अगर आप भी घर में सुक समर्धी और शांती बरकरार रखना चाहते हैं तो दोस्तों इन बताई हुई बातों का जरूर ध्यान रखें और इन सारी चीज़ों को अपने घर में ले आएं जीवन खुशाल बना रहेगा दोस्तों हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर कीजिए देखते रहिए चमतकारी टोटके यूट्यूब चैनल लाइक कीजिए सबस्क्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेर करना ना भूलें